नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सुबह से ही दैनिक भास्कर की ये जो कटिंग है वायरल हो रही है। ये न्यूज़ दैनिक भास्कर ने अपने पेज के अंदर छापी है।
साथ ही दैनिक भास्कर ये दावा भी कर रहा है।
कि इंटरनेट नंबर से जो CHO का पेपर है वो सात बजकर के आठ मिनट से ही व्हाट्सएप पर शेयरिंग हो रहा था और परीक्षा से लगभग तीन पॉइंट बाईस घंटे पहले जो परीक्षा का पेपर है वो आउट हो चुका था। दोस्तों, इस तरह की खबर सुनने के बाद में जो प्रिपरेशन करने वाला इंटेलिजेंट स्टूडेंट है उसके मन में कहीं ना कहीं कुठाराघात ज़रूर होता है। उसका मनोबल कहीं ना कहीं डाउन होता है। वो सोचता है कि आखिरकार मैंने इतनी मेहनत क्यों की। इस तरह की खबर सुनने के बाद में उसका मनोबल एकदम से डाउन हो जाता है। पर कोई ना दोस्तों, आपकी मेहनत एक दिन ज़रूर रंग लाएगी। आप अगर निरंतर रूप से नर्सिंग प्रोफेशन के अंदर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस एग्जाम में ना सही अगले एग्जाम में आपका सिलेक्शन जरूर होकर के रहेगा। इस मामले की छानबीन करने के लिए एसओजी जुटी हुई है। वो इस मामले को तहकीकात कर रही है कि आखिरकार हकीकत में पेपर आउट हुआ था कि नहीं हुआ था। दोस्तों, इस तरह की खबर सुनने के बाद आप बिल्कुल भी हताश नहीं हो और इस पेपर को भूल करके आप आने वाले एग्जाम्स की तैयारी कीजिए। जो डिसीजन होगा वो सरकार सबके सामने रखेगी कि पेपर हकीकत में आउट हुआ था कि नहीं हुआ था, वो बाद की बात है। इस पेपर में सिलेक्शन हो या फिर नहीं हो, इसको भूल करके अगले पेपर की तैयारी करें ताकि एक माइंड सेट हो अपना और अपने सपनों को साकार कर सकें। अतः मैं तो सभी स्टूडेंट से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि इस तरह की खबरों से बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं हो और आने वाले एग्जाम्स की प्रिपरेशन में अपने दिन रात लगे रहें, अपना सपना साकार करें और अपने माता पिता का सपना साकार करें। इस साल काफ़ी सारी वैकेंसीज आएंगी, उसकी तैयारी में जुटे रहें दिन रात। जय हिंद, जय भारत।